नमस्कार दोस्तों, ReEducation IAS academy में आप सभी लोगों का स्वागत है। और इसके पूर्व में उपराष्ट्रपति के पद से संबंधित एक टॉपिक अभी अपलोड किया गया है, जिसके बारे में हम लोगों ने उपराष्ट्रपति से संबंधित सभी टेक्स्ट को जो है देखा है, उस पर कॉन्सेप्ट को जो है क्लियर किया है। लेकिन अब हम इसके टॉपिक में जो भी क्वेश्चन विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं उसको यहाँ पर सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो आइए हम लोग एक एक करके इन सवालों को हल करने का प्रयास करते हैं। इसमें पहला सवाल है कि भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक गण के द्वारा किया जाता है जिसके सदस्य होते हैं संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य। अगला है संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्य, संसद के राज्यसभा के और राज्य विधानसभाओं के केवल निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानसभाओं के केवल सदस्य। तो ये तीसरा और चौथा विकल्प यहाँ पर नहीं होगा क्योंकि इसमें विधानसभा के सदस्य हैं। इसमें संसद के ही केवल सदस्य भाग लेते हैं, लेकिन इसमें निर्वाचित और मनोनीत सभी सदस्य भाग लेते हैं, इसलिए विकल्प बी यहाँ पर सही होगा। निर्वाचित सदस्य केवल राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग लेते हैं। और इसके पीछे एक लॉजिक ये भी होता है कि यदि कोई भी ऐसा सदस्य जो राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया गया है वह स्वयं ही राष्ट्रपति के निर्वाचन में भाग ले, यह अव्यवहारिक स्थिति है। इसलिए राष्ट्रपति के निर्वाचन में केवल निर्वाचित सदस्यों को लिया जाता है, जबकि उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में संसद के दोनों सदनों के सभी सदस्यों को सम्मिलित किया जाता है। तो इस तरीके से यह सवाल क्लियर हो जाता है। दूसरे सवाल पर हम लोग आते हैं कि नीचे दिए गए वक्तव्यों में कथन ए कहा गया है जबकि दूसरे को कारण कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति उपराष्ट्रपति निर्वाचित होने का पात्र तभी होगा जब वो राज्यसभा का सदस्य होने के लिए अर्हित हो। ये वाक्य सही है। और दूसरा है राष्ट्र उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, ये भी बात सही है। और चूँकि वह राज्यसभा का पदेन सभापति होता है इसीलिए यह आवश्यक भी होता है कि वह कम से कम उस पद पर नियुक्त होने के लिए, निर्वाचित होने के लिए अर्हता भी रखता हो। तो इस तरीके से यहाँ पर ये वाक्य भी सही है और दूसरा वाक्य पहले वाक्य की व्याख्या भी करता है, अर्थात यहाँ पर वाक्य ए सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि उपराष्ट्रपति से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है। उपराष्ट्रपति बनने के लिए व्यक्ति के पास जनता के सदन, जनता का सदन यानी कि लोकसभा कहा जाता है, कि योग्यता नहीं होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर उच्च सदन या द्वितीय सदन या राज्यसभा की सदस्यता, सदस्य बनने की योग्यता उसके पास होना चाहिए, अर्थात यह वाक्य यहाँ पर गलत है। दूसरा वाक्य है कि किसी राज्य की विधायिका का सदस्य इस पद के लिए उम्मीदवार हो सकता है। उम्मीदवार हो सकता है, लेकिन यह है कि अगर वह उपराष्ट्रपति के रूप में निर्वाचित हो जाता है तो उसे उस सदन से त्याग पत्र देना पड़ता है, तो इसलिए वो चुनाव लड़ सकता है। ये बात और है कि वो बाद में उससे इस्तीफा दे दे, तो ये वाक्य दूसरा भी सही है। उपराष्ट्रपति के पद का कार्यकाल उतना ही होता है जितना राष्ट्रपति का, तो ये भी बात सही है। और तीसरा है उसको एक औपचारिक महाभियोग द्वारा हटाया जा सकता है। यद्यपि इसके बाद ये देखना ज़रूरी है कि महाभियोग की जो व्यवस्था है, वो जो महाभियोग के संदर्भ में प्रावधान किया गया है वो केवल भारतीय संविधान एवं राजव्यवस्था में राष्ट्रपति पद के लिए किया गया है। उपराष्ट्रपति के लिए महाभियोग का प्रावधान नहीं किया गया है। यहाँ पर संविधान में किसी स्पष्ट आधार का उल्लेख नहीं किया गया है, अर्थात ये वाक्य भी गलत है। और हमें यहाँ पर नहीं, जो वाक्य गलत है उसी को देखना, अर्थात वाक्य एक और चार यानी कि विकल्प संख्या यहाँ पर सी इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव किस तरह होता है। राष्ट्रीय स्तर पर सीधे चुनाव, राष्ट्रीय स्तर पर सीधे चुनाव, सीधे चुनाव नहीं होता राष्ट्रीय स्तर पर, राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत भी नहीं होता है। लोकसभा के सांसद और विधानसभा के विधेयकों के द्वारा, ये भी गलत है। लोकसभा और राज्यसभा के सांसदों के द्वारा सीधे चुनाव, हाँ ये वाक्य यहाँ पर सही है क्योंकि इसमें लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सदस्य सीधे चुनाव जो है करते हैं। यदि यहाँ पर ये लिखा रहे जनता के द्वारा सीधे चुनाव तो गलत होगा, क्योंकि जनता लोकसभा और राज्य लोकसभा के सदस्यों को जो है चुनती है, तो यहाँ पर लोकसभा और राज्यसभा के द्वारा चुना जाता है। विकल्प संख्या डी इसका सही उत्तर होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से कौन भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन करता है। नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। लोकसभा के सदस्य के द्वारा उपराष्ट्रपति का निर्वाचन निश्चित तौर पर ये भाग लेते हैं, राज्यसभा के सदस्य भाग लेते हैं, विधानसभा और विधान परिषद के सदस्य इसमें भाग नहीं लेते हैं, अर्थात एक और दो विकल्प संख्या ए यहाँ पर सही होगा। अगले सवाल की तरफ हम लोग आएंगे कि भारत का द्वितीय उच्चतम प्रतिष्ठित पदाधिकारी है, निश्चित तौर पर यह सही है। उपराष्ट्रपति के पास पद से संबंधित कोई औपचारिक कार्य दायित्व नहीं, ये भी सही है। राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उसके कार्यों का निर्वहन डेफिनेटली करते हैं। राष्ट्रपति के पद त्याग, अपदस्थीकरण अथवा मृत्यु के चलते राष्ट्रपति के रूप में काम करते हैं, ये भी सही है। विकल्प संख्या डी यानी कि चारों सही है। इसमें दो पे हम लोग चर्चा करेंगे कि पद से संबंधित कोई औपचारिक कार्य और दायित्व नहीं है, निश्चित तौर पर नहीं है। ऐसा इसलिए क्योंकि उपराष्ट्रपति हमेशा राज्यसभा के सभापति के रूप में काम करता है और दूसरी तरफ जब राष्ट्रपति ना हो तो उसके दायित्वों का निर्वहन करते हैं, इसलिए यहाँ पर वाक्य संख्या दो भी यहाँ पर सही है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे कि उपराष्ट्रपति को उसके पद से निम्नलिखित में से किसके प्रस्ताव के द्वारा हटाया जा सकता है। राज्य परिषद या इसे ही जो है काउंसिल ऑफ स्टेट यानी कि राज्यसभा कहा जाता है। हालांकि उसमें लोकसभा की भी सहमति की आवश्यकता होती है, लेकिन प्रस्ताव पहले राज्यसभा में ही लाया जाता है। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने संबंधी प्रस्ताव प्रस्तुत किया जा सकता है। जाहिर सी बात अभी पूर्व में आया राज्यसभा में।
दूसरा सवाल है राज्यसभा का सभापति, तो ये भी सवाल उपराष्ट्रपति है। बिहार लोक सेवा आयोग में जो है सन 2007 में ये सवाल पूछा भी जा चुका है। ऐसे साधारण सवाल भी कई बार परीक्षा में पूछे जाते हैं, इसलिए हमको स्टैंडर्ड क्वेश्चन के साथ साथ छोटे सवालों को भी तैयार करने की ज़रूरत है और करना चाहिए। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से किस एक की अध्यक्षता ऐसे के द्वारा की जाती है जो उसका सदस्य नहीं होता है। जाहिर सी बात है कि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी इसकी अध्यक्षता उनके द्वारा किया जाता है। और दूसरी तरफ अगर विधानसभा है तो विधानसभा का अध्यक्ष होता है, उसका सदस्य लोकसभा के अध्यक्ष होता है। और मंत्रिपरिषद की अध्यक्षता प्रधानमंत्री के द्वारा की जाती है, इस बात को भी जानना आवश्यक है। और प्रधानमंत्री स्वयं मंत्रिपरिषद का सदस्य होता है, अर्थात यहाँ पर विकल्प संख्या सी सही होगा। नीचे चार युग्म दिए गए हैं, जिनमें से सही युग्म बताइए जिनके दोनों महानुभाव उपराष्ट्रपति बनने से पूर्व राजदूत अथवा उच्चायुक्त थे। यहाँ पर ये ध्यान में रखना है कि डॉक्टर एस राधाकृष्णन, इसकी जो व्याख्या भी यहाँ पर दी गई है तो हम लोग देख लेते हैं। इसकी व्याख्या में दिया गया है कि राधाकृष्णन और बीबी गिरी तथा के आर नारायण ने, ये तीनों ही लोग जो है राजदूत के रूप में काम कर चुके हैं। और चूंकि यहाँ पर विकल्प में अगर देखा जाए तो तीनों लोगों को एक साथ नहीं शामिल किया है, तो हम ऐसे विकल्प पर उत्तर लगाएंगे जिसमें दोनों लोग इन तीनों में से आते हों। तो यहाँ पर विकल्प संख्या बी यानी कि राधा कृष्णन और बीबी गिरी आ रहा है, तो यह विकल्प सही होगा। यदि ऐसा भी कोई विकल्प होता जिसमें के आर नारायणन होते तो वह भी विकल्प सही होता। अगले सवाल की तरफ हम लोग बढ़ेंगे और कि निम्नलिखित में से किसने भारत के उपराष्ट्रपति का पद संभाला है। यहाँ पर ये ध्यान में रखना है कि नीलम संजीव रेड्डी नहीं थे और फखरुद्दीन अली भी नहीं थे, जबकि यम हिदायतुल्लाह जब राष्ट्रपति बने थे तो उसके पूर्व में जो है ये उपराष्ट्रपति हो चुके थे। और ये बात है उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में जब जाकिर हुसैन प्रधान राष्ट्रपति बने थे और उनहत्तर ईस्वी में इनकी मृत्यु हो गई, निधन हो गया। तो उस समय बीबी गिरी राष्ट्रपति पद पर जाने के लिए राष्ट्रपति बन गए और वहाँ पर उपराष्ट्रपति का दायित्व यम हिदायतुल्लाह के द्वारा निभाया गया था। इसी तरीके से शंकर दयाल शर्मा पूरे कार्यकाल तक थे। तो यहाँ पर एक और चार यानी कि विकल्प संख्या बी इसका सही उत्तर होगा। अगला सवाल उपराष्ट्रपति के क्रम को लेकर के है, जिसे यहाँ पर स्पष्ट करना हो सके। कई बार इसमें नेट इत्यादि के क्वेश्चन में कभी बार इंटरव्यू में ही ऐसे सवाल पूछे जाते हैं उपराष्ट्रपति का क्रम। तो यहाँ पर ये इसके लिए जो सूत्र बनाया गया है कि राजबी गोबिम आस्की, यानी कि रा से है जो है राधा कृष्णन, जा से है जो है जाकिर हुसैन, बी से है बीबी गिरी और गो से है जो गोपाल स्वरूप पाठक, बी से है जो है बी डी जत्ती और यम से है यम हिदायतुल्ला, आ से है आर वेंकट रमन है और सा से है शंकर दयाल शर्मा, के से है के आर नारायणन और का से है जो है पुनः कृष्णकांत। यहाँ तक सूत्र में पिरोने का काम किया गया है। बाकी उसके बाद जो है वो लेटेस्ट में आए हैं, इसलिए इनका नाम आज स्वयं जो है कैंडिडेट को याद हो जाता है। भैरव सिंह शेखावत, मोहम्मद हामिद अंसारी, ये मूल रूप से दो बार जो है उपराष्ट्रपति हुए हैं, 2007 से लेकर के 2012, 2012 से लेकर के 2017, ये दो कार्यकाल तक उपराष्ट्रपति पद को जो है संभाला था। वर्तमान समय में 2017 से यम वेंकैया नायडू हैं और ये 2017 से जो है उपराष्ट्रपति बने हुए हैं, जो कि वर्तमान समय में भी उपराष्ट्रपति हैं। तो इस तरीके से इसे याद करने में इन पॉइंट्स के माध्यम से बहुत ही आसानी होती है। अगले सवाल को हम देखते हैं। अगला सवाल राष्ट्रपति के क्रम से जो है जुड़ा हुआ है और यहाँ से भी सवाल पूछे जाते हैं। इसका सूत्र यहाँ पर छोटा सा लिखा हुआ है, रास जाबी फनिगे आस्केक, यानी कि रा से है जो है राजेंद्र प्रसाद, सा से है सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जा से है जाकिर हुसैन, बी से बीवी गिरी, फखरुद्दीन अली, ना से नीलम संजीव रेड्डी, ज्ञा से है ज्ञानी जैल सिंह और आ से वहाँ पे पुनः जैसे आ से आर वेंकटरमण थे वही यहाँ पे भी हैं, और के से जो है के आर नारायणन है और का से जो है कलाम है। बाद में जो भी लोग हुए हैं वो हाल फिलहाल में हुए हैं, इसलिए इनको याद करने में दिक्कत नहीं होगी। प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, प्रणब मुखर्जी और रामनाथ कोविंद वर्तमान समय में ये राष्ट्रपति हैं। तो इस तरीके से कुल मिलाकर के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति क्रम के साथ साथ उपराष्ट्रपति टॉपिक से अभी तक जो भी सवाल पूछे गए हैं उनको हम लोगों ने इसमें सॉल्व करने का प्रयास किया। तो पूर्व के लेक्चर में जो कि उपराष्ट्रपति के कॉन्सेप्ट पर आधारित था, उसको अध्ययन करने के बाद यदि इस टॉपिक को पूरी तरीके से पढ़ लिया जाए तो निश्चित तौर पर उपराष्ट्रपति से संबंधित आने वाले विभिन्न प्रकार के सवालों को सॉल्व करना बहुत ही आसान होगा। तो उम्मीद करते हैं कि इस व्याख्या और विश्लेषण के बाद आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा और यदि किसी भी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन हो तो आप क्वेश्चन मेल पर या डिस्क्रिप्शन में या इसी तरीके से Telegram चैनल पर भी आप भेज सकते हैं। तो पुनः अगले टॉपिक में हम एक नए अगले लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।